हम आपकी जेल से, आपकी सीबीआई से, आपकी ईडी से, आपकी लाठी से, आपके डंडे से, आपकी गीदड़ भपकी से डरने वाले लोग नहीं हैं। नंबर तो येदियुरप्पा का आना चाहिए, नंबर तो हेमंत विश्व शर्मा का आना चाहिए, नंबर तो मुकुल राय का आना चाहिए, नंबर तो शिवराज सिंह चौहान का आना चाहिए। ये सारे के सारे घोटालेबाज भारतीय जनता पार्टी को अपना नाम बदलकर भारतीय झूठी पार्टी कर लेनी चाहिए, भारतीय जुमला पार्टी कर लेनी चाहिए।
नमस्कार, मैं शालिनी झा और आप देख रहे हैं saugandh tv. शराब नीति के तहत मनीष सिसोदिया इन दिनों सीबीआई रिमांड पर हैं। इसके साथ ही ईडी के ईडी के रिमांड पर भी वो 17 मार्च तक रहने वाले हैं। इसी बीच आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता और नेता door to door campaign Manish Sisodia और satyendar jain को लेकर करने वाले हैं। इन्हीं मुद्दों को लेकर हमारे साथ बातचीत करने के लिए इस वक्त आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता आदिल खान जी मौजूद हैं। आ, तो सर, ये डोर टू डोर कैंपेन जो आप satyendar jain और मनीष सिसोदिया जी के लिए निकालने वाले हैं, इसका क्या उद्देश्य है और क्या कुछ आम आदमी पार्टी अब करने वाली है, क्या तैयारियां करने वाली है?
देखिए, जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी दिल्ली के स्वास्थ्य और शिक्षा मॉडल को, स्वास्थ्य और शिक्षा के काम को रोकने के लिए षड्यंत्र कर रही है, उसके खिलाफ आम आदमी पार्टी दिल्ली के एक एक घर में जाएगी, एक एक व्यक्ति से मिलेगी और एक एक व्यक्ति को यह बताएगी कि भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी जी किस तरीके से दिल्ली के विकास को, दिल्ली के शिक्षा को, दिल्ली के स्वास्थ्य को, दिल्ली के सारे कामों को रोकने का प्रयास कर रही है। हमारा एक एक कार्यकर्ता दिल्ली के अंदर आज से सड़कों पर होगा। हम दिल्ली के एक एक गली में जाएंगे, एक एक व्यक्ति से बात करेंगे। साथ ही साथ प्रत्येक मोहल्ले में मोहल्ला सभा का आयोजन किया जा रहा है और इस मोहल्ला सभा के माध्यम से हम दिल्ली के लोगों को अवगत कराएंगे कि भारतीय जनता पार्टी किस तरीके से सीबीआई और ईडी का इस्तेमाल करके आम आदमी पार्टी के बढ़ते कदम को, अरविंद केजरीवाल जी के बढ़ते कदम को और आम आदमी पार्टी के विस्तार को रोकने का प्रयास कर रही है।
आ, सर, जिस तरीके से आप कह रहे हैं कि आम आदमी पार्टी, पहले भी केजरीवाल अरविंद केजरीवाल ने ये साफ कर दिया था कि आरोप के तहत जो है मनीष सिसोदिया को फंसाया जा रहा है, लेकिन बीजेपी ये कह रही है कि मनीष सिसोदिया जो हैं अब वो satyendar jain की तरह ही लंबे वक्त के लिए जेल में जाने वाले हैं, क्योंकि उन्होंने शिक्षा मंत्री रहते हुए शराब नीति पर ज्यादा ध्यान दिया।
देखिए, मनीष सिसोदिया जी के यहाँ पिछले दस महीने से भारतीय जनता पार्टी की सीबीआई और ईडी जांच कर रही है। चौदह चौदह घंटे मनीष सिसोदिया जी से पूछताछ हुई। मनीष जी के घर पे फर्श तोड़ा गया, दीवारें तोड़ी गईं, गद्दे फाड़े गए, सोफा फाड़ा गया, पर उनको कुछ नहीं मिला। मनीष जी के गांव पर छापेमारी हुई, वहां पर कुछ नहीं मिला। मनीष जी के रिश्तेदारों के यहाँ छापेमारी हुई, वहाँ भी कुछ नहीं मिला। मनीष जी के दोस्तों के यहाँ छापेमारी की गई, वहाँ कुछ नहीं मिला। उनके बैंक के लॉकर को चेक किया गया, वहाँ कुछ नहीं मिला। उनके बैंक के अकाउंट को खंगाला गया, वहाँ कोई गड़बड़ी नहीं मिली। मनीष जी के पत्नी के जेवरात चेक किए गए, वहाँ कुछ नहीं मिला। तो भारतीय जनता पार्टी बेसिकली अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया जी के कामों को रोकना चाहती है। मैं तो पूछना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी और खासकर नरेंद्र मोदी जी से कि वो आएँ और देश और दुनिया को ये बताएं कि आखिर मनीष सिसोदिया जी के घर में छापेमारी पर उनको क्या मिला। जब सारी छापेमारी हो गई, भारतीय जनता पार्टी की सीबीआई ने चार्जशीट दाखिल किया, पहली चार्जशीट में मनीष सिसोदिया का नाम नहीं था, सप्लीमेंट्री चार्जशीट दाखिल की गई, उसमें मनीष सिसोदिया जी का नाम नहीं था। जब सब कुछ हो गया, कहीं ना उनके घर पे कुछ मिला, दोस्तों के यहाँ कुछ मिला, ना उनके रिश्तेदारों के यहाँ कुछ मिला, ना चार्जशीट में उनका नाम था। सीबीआई एक दिन जांच के लिए बुलाती है, पूछताछ के लिए बुलाती है और कहती है जी कि आ, सहयोग नहीं कर रहे हैं जांच में। पूरी तरीके से भारतीय जनता पार्टी से हुक्म होता है, साहब का आदेश होता है कि अब मनीष सिसोदिया जी को गिरफ्तार किया जाए। साहब के आदेश के बाद सीबीआई मनीष सिसोदिया जी को गिरफ्तार करती है, उसके बाद कोर्ट में पेश करती है। कोर्ट से कहती है कि जी हमको पूछताछ करना है, हमको पाँच दिन का रिमांड मिलता है, उनको पाँच दिन का रिमांड में पूछताछ करती है, कुछ भी नहीं मिलता है।
तो निष्पक्ष, आपको लगता है निष्पक्ष जांच नहीं हो रही है? क्योंकि खुद सिसोदिया भी कह रहे हैं कि उन पर दबाव डाला जा रहा है, उन, उनको टारगेट किया जा रहा है। तो क्या अब माना जाए कि आम आदमी पार्टी को अब देश के बड़े सर्वोच्च या फिर ईडी सीबीआई पर भी अब भरोसा नहीं रहा?
देखिए, ईडी और सीबीआई कोई सर्वोच्च संस्था नहीं है।
हाँ।
ईडी और सीबीआई भारतीय जनता पार्टी के विंग की तरह काम कर रही है। भारतीय जनता, अगर ईडी और सीबीआई सर्व, सर्वोच्च संस्था होती, निष्पक्ष संस्था होती, तो आज कर्नाटक का वो विधायक और उसका बेटा जेल में होता जिसके घर में भी हाल में आठ करोड़ रुपए बरामद हुए। आज अडानी जेल के अंदर होते जिन्होंने इस देश का लाखों करोड़ रुपए का घोटाला किया है। देश का जो सबसे बेहतरीन शिक्षा मंत्री उसको आपने जेल में डाल दिया, और जिसने इस देश का लाखों करोड़ रुपए घोटाला किया उससे प्रधानमंत्री जी उसके साथ जहाज में घूम रहे हैं। इससे ज़्यादा शर्मनाक कुछ नहीं हो सकता। आज मोदी जी, भारतीय जनता पार्टी पूरी तरीके से तानाशाही पर उतरी है, विपक्ष के उन सारे नेताओं को जेल में डालने का काम करे जिससे भारतीय जनता पार्टी डरती है। पर नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी से मैं बहुत साफ तौर पर करना चाहता, कहना चाहता हूँ कि हम लोग सरदार भगत सरदार भगत सिंह के मानने वाले लोग हैं, हम लोग बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के मानने वाले लोग हैं। हम आपकी जेल से, आपकी सीबीआई से, आपकी ईडी से, आपकी लाठी से, आपके डंडे से, आपकी गीदड़ भपकी से डरने वाले लोग नहीं हैं। अरविंद केजरीवाल जी के बढ़ते कदम को नहीं रोक सकते, आप आम आदमी पार्टी के विस्तार को नहीं रोक सकते। देखिए, नरेंद्र मोदी जी को ये पता है, भारतीय जनता पार्टी को ये पता है कि अगर भारतीय जनता पार्टी की राजनीति को कोई ख़त्म कर सकता है, नरेंद्र मोदी जी का कोई राजनीतिक अंत कर सकता है, तो वो सिर्फ और सिर्फ अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी है। तो ये सारी कवायद, ये सारी गिरफ्तारी, ये सारी जांच सिर्फ इसलिए है कि अरविंद केजरीवाल जी के बढ़ते कदम को रोकना चाहते हैं।
एक आखिरी सवाल सर कर लेती हूँ। हाल ही में आ, दिल्ली बीजेपी के तरफ से ये पोस्टर लॉन्च हुआ था कि आ, मनीष और सत्येंद्र तो झांकी है, इनका असली सरगना केजरीवाल अभी बाकी है। तो सवाल ये उठता है कि क्या वाकई में अरविंद केजरीवाल का भी नंबर आएगा?
देखिए, अगर सच पूछा जाए तो नंबर तो अडानी का आना चाहिए, नंबर तो येदियुरप्पा का आना चाहिए, नंबर तो हेमंत विश्व शर्मा का आना चाहिए, नंबर तो मुकुल राय का आना चाहिए, नंबर तो शिवराज सिंह चौहान का आना चाहिए। ये सारे के सारे घोटालेबाज जिनके नाम का नारा भारतीय जनता पार्टी लगाती रही है, जिन्होंने बड़े-बड़े घोटाले किए हैं, अरबों के घोटाले किए हैं, वो सब भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए। और भारतीय जनता पार्टी के पास एक मशीन है जिसमें वो एक भारतीय जनता पार्टी की वॉशिंग मशीन में वो करप्ट नेताओं को डालती है, भ्रष्टाचारियों को डालती है और दूसरी तरफ से साफ करके निकाल लेती है। तो ये सारे के सारे पहले जेल में होने चाहिए, अडानी जेल में होने चाहिए और साथ ही साथ नरेंद्र मोदी जी को इस देश को आके बताना चाहिए कि आखिर आम आदमी पार्टी ने, मनीष सिसोदिया जी ने, satyendar jain जी ने जो घोटाला किया उसमें इनको मिला क्या। पिछले दस महीने से लगातार आम आदमी पार्टी, आम आदमी पार्टी के लोग ये जानना चाहते हैं और ये देश जानना चाहता है, विश्व जानना चाहता है कि आखिर मनीष सिसोदिया जी के घर से क्या मिला। भारतीय जनता पार्टी को अपना नाम बदलकर भारतीय झूठी पार्टी कर लेनी चाहिए, भारतीय जुमला पार्टी कर लेनी चाहिए। इन लोगों के पास कोई काम नहीं है। आज देश महंगाई का दंश झेल रहा है, इस देश का छात्र परेशान है, इस देश का नौजवान परेशान है, किसान परेशान है, बेरोजगारी चरम सीमा पर है, महंगाई से लोग त्राहिमाम कर रहे हैं। इन सारे मुद्दों से नरेंद्र मोदी जी इस देश की जनता का ध्यान भटकाना चाहते हैं, इसलिए लगातार छापेमारी चल रही है। आप देखिए कि 2014 के बाद से लगभग 3000 नेताओं के ऊपर छापेमारी ईडी और सीबीआई ने किया। 0.5% लोग लोग उसमें कन्विक्ट हुए या या उनकी उन, उनको जो उनके खिलाफ कोर्ट में ये कुछ पेश कर पाए और पंचानवे प्रतिशत लोग बरी हुए। वो और इन तीन हजार लोगों में पंचानबे से अधिक लोग, पंचानवे प्रतिशत से अधिक लोग गैर भाजपा के लोग हैं। तो भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से देश की एजेंसियों का इस्तेमाल विपक्षियों को ख़त्म करने के लिए कर रही है, मुझे लगता है ये लोकतंत्र के लिए सबसे शर्मनाक है और ये हिंदुस्तान की जो तरक्की है उसको रोक करके आप सारे सारा ध्यान अपने आप, अपने विपक्षियों पर लगा के, मीडिया का सारा ध्यान, देश की जनता का सारा ध्यान लगा के आप बच नहीं सकते। आपको देश की जनता को जवाब देना होगा।
तो सुना आपने क्या कुछ कहा है मनीष सिसोदिया और satyendar jain को लेकर आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता आदिल खान ने। वीडियो में फिलहाल इतना ही, हाजिर होंगे एक नए मुद्दे एक नए वीडियो के साथ। मुझे दीजिए इजाजत। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप हमारे चैनल saugandh TV को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। कैमरा पर्सन सुमित के साथ शालिनी झा, दिल्ली, saugandh TV.
आप देख रहे हैं saugandh TV, सौगंध वतन की।